नमस्कार फ्रेंड्स PSSM BLESSINGS परिवार से मैं मिशा गुप्ता J Z Knight द्वारा चैनल्ड पुस्तक Ramtha-the White Book के ऑडियो नंबर 33 में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अभी तक रामथा हमें बता रहे थे कि पदार्थ की उत्पत्ति प्रकाश से हुई है और यह प्रकाश ईश्वर की सोच से आता है। वह आगे कहते हैं, जब भी आप विचार पर चिंतन करते हैं और भावनात्मक रूप से उसे अपनाते हैं तो विचार प्रकाश की कंपन आवृत्ति में विस्तारित हो जाता है। यदि आप प्रकाश के कणों की गति को धीमा करते हैं और इसे संघनित करते हैं तो आप इलेक्ट्रम या विद्युत बनाते हैं। एक विद्युत चुंबकीय क्षेत्र जिसमें सकारात्मक और नकारात्मक ध्रुव होते हैं, जिसे आप बिजली कहते हैं। यदि आप विचार को और भी धीमा और सघन करते हैं तो विद्युत चुंबकीय क्षेत्रों से परे विद्युत सकल पदार्थ में जम जाती है। सकल पदार्थ फिर आणविक और कोशीय संरचनाओं में जम जाता है, जिसे आकार कहा जाता है, और यह आकार उस विचार द्वारा एक साथ रखा जाता है, जिसे आत्मा ने सृजन के आदर्श रूप में देखा था। सभी वस्तुएँ ऐसी चीज़ों को लेकर बनाई जाती हैं जिनमें कोई गति नहीं है, जैसे कि विचार, और इसे उसमें विस्तारित किया जाता है जिसकी गति है, जैसे प्रकाश, और फिर प्रकाश को धीमा कर दिया जाता है जब तक कि आप यह और वह नहीं बना लेते, और वह सब कुछ जो आपके चारों ओर है। प्रिय मास्टर्स, यह आप ही हैं जिन्होंने अपनी विचार प्रक्रियाओं के माध्यम से सभी वस्तुओं की सुंदरता और भव्यता का निर्माण किया है। यह आप ही हैं जिन्होंने केवल सोचने और उन्हें अस्तित्व में महसूस करने से सभी चीज़ों का विचार में, प्रकाश में, विद्युत में, पदार्थ में, आकार में निर्माण किया है, क्योंकि आप जो विचार थे और आपको प्रकाश में उतारा गया था, आपने उस प्रकाश पर विचार किया, आपने उस प्रकाश से प्रेम किया जो आप थे, और ऐसा करके आपने विद्युत बनाने के लिए प्रकाश को एक कदम और धीमा कर दिया। जब आपने इस इलेक्ट्रम पर विचार किया जो ईश्वर आपकी विचार प्रक्रियाओं के माध्यम से बन गया था, तो आपने विद्युत को सकल पदार्थ या जमा हुए विचार, जो विचार का निम्नतम रूप है, उसमें परम पिता को स्वयं के एक और आयाम में उतार दिया।
तो आपका पहला कदम उस चीज़ की पहचान करना था, जिसे पदार्थ में विचार का विज्ञान कहा जाता है। और वह विज्ञान कभी पढ़ाया नहीं गया, इसे बस समझा गया, क्योंकि यह जीवन की एक प्रक्रिया थी जिसमें आप शामिल थे। यह उस विज्ञान से था, उस समझ से था, जिससे आकार और रूप का निर्माण आरंभ हुआ। निर्मित रूपों की शुरुआत में देवताओं ने स्वयं पर विचार किया। वे जो प्रकाश थे और सूर्य कहलाने वाले पदार्थों का निर्माण करके प्रकाश के आदर्श को बनाया और वे वहाँ अरबों खरबों थे जिनकी कोई संख्या नहीं थी। सभी सूर्यों का निर्माण वायु रूप द्रव्य के केंद्रित होने या एकीकरण से हुआ था, जो इलेक्ट्रम के कम होने के परिणाम स्वरूप हुआ। और महान सूर्यों से जो जीवन के केंद्रीय अग्निकण हैं, घूमने वाले गोले जिन्हें ग्रह कहा जाता है, बनाए गए और अपनी कक्षाओं में स्थापित किए गए और गोलों पर देवताओं ने रचनाएँ की और आपको रचनाएँ सीखने में कई युग लग गए। इस ब्रह्मांड और इससे भी बड़े सूर्य चक्र को घेरने वाले सभी ब्रह्मांडों को किसने बनाया? वास्तव में आपने ऐसा किया। आपने इसकी सरलता से रचना की है। चिंतन के माध्यम से आपके द्वारा बनाई गई प्रत्येक चीज़ ने आपके अनुभव का विस्तार किया, जिसने भावनाओं, विचार के सबसे सच्चे खजाने को अपनी आत्मा के भीतर घटित होने की अनुमति दी और भावनाओं के माध्यम से ही पदार्थ का तल निर्मित हुआ। आपकी दिव्यता इसमें निहित है कि आप वास्तव में प्रकाश के प्रारंभिक अग्निकण हैं और आपने, रचनाकारों ने अपनी सर्वोच्च इच्छा के माध्यम से परम पिता से वह सब कुछ बनाया है जो कुछ भी है। ईश्वर ने ब्रह्मांडों की रचना नहीं की, वह स्वयं ब्रह्मांड है। आपने उन्हें अपनी आत्मा में महसूस करके अपनी सोच प्रक्रियाओं से बनाया है। आप में से अधिकांश उन देवताओं में से थे जो युगों पहले आपके इस स्थान, जिसे पृथ्वी कहा जाता है, पर आए थे और यहीं आपने समस्त जीवन का निर्माण और विकास किया। लाखों वर्षों में, जैसा कि आप समय में जानते हैं, आपने इस विचार से लिया कि परमपिता है और अपनी सर्वोच्च बुद्धि और रचनात्मक शक्ति के माध्यम से आपने सृजन के अपने आदर्शों की रचना की।
आप प्रकाशीय इकाइयों ने पानी में वायु रूप द्रव्य पदार्थ की प्रतिक्रिया के माध्यम से बनने वाले जीवाणु से यहाँ जीवित जीवों को तैयार किया। यही वह मिट्टी थी जिससे आपने जीवन के विभिन्न मूल्यों का निर्माण किया और शुरुआत में आपकी रचनाएँ किसी चीज़ के गोले के रूप में व्यक्त सामूहीकृत पदार्थ मात्र थीं। आपकी रचनात्मकता बहुत सरल थी, क्योंकि आपने अभी पदार्थ की वास्तविकता को समझना और इससे निर्माण कैसे करना है, यह समझना शुरू ही किया था। किंतु युगों युगों तक आपने इस तल पर पौधों और जानवरों और हर दूसरे जीवित प्राणी को बनाया। प्राणियों को आपने अपनी रचनात्मक भावना की अभिव्यक्ति के रूप में, रचनात्मक जीवन की अभिव्यक्ति के रूप में तैयार किया। ऐसे जीवन रूप जो गतिशील हो सकते हैं और जो स्वयं को व्यक्त कर सकते हैं। फूल आपके एक समूह द्वारा बनाया गया था। रंग डाले गए, सुगंध को जोड़ा गया। बाद में फूल के विभिन्न पहलुओं को विभिन्न रचनाओं में लाया गया। आपको यह समझना चाहिए कि आपने इन चीज़ों को बनाने के लिए श्रम नहीं किया, क्योंकि प्रकाश प्राणियों के रूप में आपके पास श्रम करने के लिए कोई अवतार नहीं था। आप जो कुछ भी बनाना चाहते थे, आप बस वही बनते गए। पदार्थ को पदार्थ सार देने के लिए, उसे व्यक्तित्व देने के लिए, उसे बुद्धिमत्ता और रूप देने के लिए, आप अपने द्वारा बनाई गई हर चीज़ का भाग बन गए। एक बार जब प्रत्येक रचना अपने निर्माता की बुद्धि की जीवित वस्तु बन गई तो आप निरंतर बड़ी रचनाओं की खोज में अपनी रचना से हट गए। आपने यहाँ जो कुछ भी बनाया है, वह इतना सुंदर या विशिष्ट नहीं होता। ना ही इसका कोई उद्देश्यपूर्ण अर्थ होता, यदि इसमें इसके निर्माता के जीवन की सांस नहीं होती। आप ही वे लोग हैं जिन्होंने अपनी रचनाओं में आनुवांशिक स्मृति की बुद्धिमत्ता या स्वरूप को शामिल किया है, जिसे स्वाभाविक प्रकृति कहा जाता है। इसी ने आपकी रचनाओं को अस्तित्व का उद्देश्य दिया और प्रजनन प्रक्रियाओं और जीन्स के आदान प्रदान के माध्यम से नई प्रजातियों के विकास का साधन दिया। फिर भी नई प्रजातियाँ अभी भी महान रचनात्मक देवताओं से प्राप्त वृत्ति की बुद्धिमत्ता जीवन की सांस लेंगी, जिन्होंने विकास के स्वरूप को गति दी। यही कारण है कि सभी जीवित चीज़ों के भीतर वह दिव्य तत्व है जो आपसे, देवताओं से, उनके रचनाकारों से जीवन के अग्निकर्ण हैं।
दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आप सबका बहुत बहुत आभार।